नमस्कार और आप देख रहे हैं pal pal. किसानों के गन्ने की फसल का बकाया राशि जल्द दिए जाने की मांग को लेकर के आज पंचकुला के सेक्टर 21 में कृषि भवन के बाहर किसानों ने जमकर प्रदर्शन किया। भारी संख्या में पहुंचे किसानों ने कृषि भवन का घेराव किया और मुख्य गेट को बंद कर दिया गया, जिसके चलते कृषि भवन कार्यालय के अंदर काम करने वाले कर्मचारी लंबे समय तक अंदर ही फंसे रहे। संयुक्त गन्ना किसान कमेटी के नारायणगढ़ द्वारा विभाग कार्यालय के बाहर भारी संख्या में किसान पहुंचे थे और कृषि भवन कार्यालय का घेराव किया। pal pal पंचकुला से तारा ठाकुर की खास रिपोर्ट।
नाम बताओ जी आपका।
मैं अमरजीत सिंह modi, प्रधान BKU शहीद भगत सिंह।
क्यों आज आप लोगों ने घेर रखा है ये?
घेर नहीं, हम तो बातचीत करने के लिए आए थे can commissioner से, लेकिन उनकी अभद्र भाषा की वजह से यहाँ पर ये घेराव करना पड़ा। हम तो बातचीत करने आए थे कि जो हमारे किसानों की 73 करोड़ से ऊपर ज़्यादा की पेमेंट रुकी हुई है, उसकी डेट के बारे में कब देगी सरकार, कब मिल वालों के साथ है, क्योंकि 3 साल से जो शुगर मिल शहजाद पर है वो सरकार चला रही है, SDM उसको देख रेख कर रहा है और DC साहब की निगरानी के अंदर और can commissioner साहब ने वो कमेटी बनाई हुई है। लेकिन जब से इनके हाथों में मिल गया है उसके अंदर कोई किसानों की पेमेंट कम तो जो बकाया राशि थी वो कम तो क्या होनी थी, हर साल 20-25 करोड़ बढ़ रही है। जैसे पहले 40 करोड़ थी, फिर 63 करोड़ होगी, अब की बार 73 करोड़ होगी।
तो कब से बाकी पैसा आपका?
अब की जो पिछले साल की फसल का तो बकाया मिल गया था जब मिल चला, लेकिन इस फसल का अब जो 2021-22 का है इसकी 73 करोड़ रुपए के आसपास पेमेंट किसानों की रुकी हुई है।
तो अभी अधिकारी आए हैं यहाँ पे, क्या कहते हैं आपको?
अगले साल देंगे। अधिकारी तो ये बात करते थे भी हम बातचीत करेंगे, आपकी क्या समस्या है। समस्या तो उनको सबको पता है, ये तो एक अफसरशाही है, आपको पता है फलाना आ गया अफसर, फलाना आ गया। लेकिन जो हमारा हल है वो है पेमेंट। जो कानून के मुताबिक जिस दिन किसान ने गन्ना मिल के अंदर गिर दिया उससे 14 दिन के अंदर अंदर उस पेमेंट किसान के खाते में आनी चाहिए। लेकिन उस बात के ऊपर कानून जो गवर्नमेंट ने बनाया है उसको लागू कौन करवाएगा? वो प्रशासन कराएगा। Can commissioner है, प्राइवेट शुगर मिलों को देखते हैं ये, लेकिन ये और ही रोने होते हैं, लेकिन जो किसानों की बात नहीं करते। किसानों ने उल्टा शुगर मिल के लिए 35 करोड़ क्रॉप लोन दिया था लेकर, वो भी शुगर मिल के मालिक ने नहीं दिया। और जो कमेटी शुगर मिल की जो SDM है, DC है, वो उनको देना था, उल्टा किसानों के ऊपर उसके सम्मन आ गए हैं बैंक की तरफ से।
तो यहाँ पे आप कब से बैठे हो आज?
हम 12 बजे से यहीं पर अपना बातचीत करने के लिए आए थे can commissioner, क्योंकि 36 दिन हो गए हैं अपना शुगर मिल शहजाद के आगे धरना दिए हुए, वहाँ पर कोई प्रशासन अधिकारी नहीं पहुंचा।
तो यहाँ पे कर्मचारियों को भी तो जाने दोगे आप या नहीं जाने दोगे?
नहीं, ये तो थोड़ा अपना बंद किया है जब तक हमारी बात नहीं सुनेंगे।
बंद कर रखा है आप लोगों ने।
बात सुननी चाहिए ना अफसर को, हल होता है नहीं होता, कोई मजबूरी है तो बताओ भी फलाने अफसर से बात करते हैं। ये तो नहीं है अभी आप धरना लगा लो, अगर पैसे धरने से मिलते हैं धरना लगा लो, बिल्कुल मिलते हैं मेरे भाई।
कितने बार लिए हैं किसान यूनियन ने, आगे भी लिए, कल भी लिए हैं। कहने का मतलब है ये नहीं है, बातचीत करने का तरीका था जो वो बड़ा रूड था, अच्छा नहीं था। किसान बातचीत करने के लिए आए थे, लेकिन अफसर साहबान बात करने के मूड में नहीं है।